दोस्तों, आप लोगों ने कई बार हमसे पूछा है कि हम लोगों ने कई बार सुना है ROM के बारे में। ROM कौन सी मेमोरी होती है जो Computer के अंदर होती है, उसके बारे में बताइए। इसका क्या यूज है, क्या इसको ज्यादा होने से ज्यादा फायदा होता है, ज्यादा स्पीड मिलती है, इसका क्या यूज है, कहां पर यूज है, इसके बारे में बताइए। सो ये वीडियो बिल्कुल उसी के बारे में होने वाली है। बहुत ही सिंपल भाषा में हम लोग समझेंगे, क्रिटिकल नहीं जाएंगे, ज्यादा हम टेक्निकल नहीं होंगे, आसान भाषा में समझेंगे कि एक्चुअली क्या होता है ये। समझने के लिए वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहें। वीडियो अच्छी लगती है पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करते रहें और कमेंट करना ना भूलें कि नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए, क्योंकि ये सारी की सारी वीडियो आप लोगों के कमेंट के आधार पर ही आती हैं। आइए दोस्तों, हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। ROM एक प्रकार से रीड ओनली मेमोरी का शॉर्ट नेम है। ये ROM full name read only memory है। यह अस्थायी या अर्ध अस्थायी डेटा रखने वाली computer memory चिप्स होती है। रैम के विपरीत ROM एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, जिससे Computer बंद करने के बाद भी ROM का डेटा इसके अंदर जो है, ROM के अंदर डेटा जो है वो बना रहता है, वो खत्म नहीं होता है। ROM में सामान्य रूप से केवल पढ़ा जा सकता है, जैसे कि इसके नाम से जाहिर हो रहा है रीड ओनली मेमोरी, सिर्फ इसको रीड किया जा सकता है, इसमें डेटा को लिखा नहीं जा सकता। आप इसके अंदर खुद कुछ लिख नहीं सकते, जो कंपनी के द्वारा लिख दिया गया है उसको सिर्फ आप पढ़ सकते हैं। किसी तरीके से डेटा को आप मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये सिर्फ रीड ओनली मेमोरी होती है, इसको सिर्फ आप पढ़ सकते हैं। फिर इसका काम क्या है, फिर आखिर में होता कैसा है, क्या है ये, अगर हम इसको और थोड़ा सा डिटेल्स में समझें तो ROM एक्चुअली एक नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, जैसे कि मैंने बताया, जो लाइट कट होने के बाद या फिर Computer बंद होने के बाद भी इसके अंदर जो डेटा है वो अस्थायी रूप से बरकरार रहता है। जैसे कि रैम में आपने सुना होगा, जैसे ही लाइट जाती है उसका डाटा खत्म हो जाता है, उसके अंदर रहता कुछ नहीं है। उसके बारे में भी हम लोग डिटेल्स में समझेंगे, बस चैनल के साथ बने रहें, उसके बारे में भी हम लोग जानेंगे। अगर नहीं जानते हैं तो कमेंट कीजिए, हम उस पर भी वीडियो लेकर के आएंगे। ROM में स्टोर हुआ डेटा को केवल रीड किया जा सकता है, राइट नहीं किया जा सकता। ROM एक रैम की तुलना में काफी स्लो मेमोरी होती है। सीपीयू ROM पर स्टोर डेटा को एक्सेस नहीं कर सकता। कम क्षमता के साथ ROM का आकार छोटा होता है। रैम की तुलना में ROM बहुत ही सस्ती मेमोरी होती है। लगभग सभी Computer थोड़ी मात्रा में ROM के साथ ही आते हैं। ROM हर Computer में जरूर होता है, या जितने भी डिजिटल इक्विपमेंट होते हैं उनके अंदर भी ROM जरूर होता है, जिसके अंदर जो है, जो Computer के अंदर आते हैं थोड़ी मात्रा में जरूर आपको मिलेगा। उसके अंदर बूट फर्मवेयर होता है, इसमें कुछ किलोबाइट के कोड होते हैं जो Computer को यह बताते हैं कि जब Computer स्टार्ट होगा तो उनको करना क्या है। एक्चुअली जब आप बटन दबाते हैं तो एक्चुअली कैसे कैसे किस प्रोसेस से Computer स्टार्ट होकर के आपको डिस्प्ले दिखाई देगा, यह एक पूरी प्रक्रिया है जो वन बाय वन स्टार्ट होती है और ये ROM के आधार पर ही होता है, क्योंकि ROM के अंदर ही वो सारी चीजें डाली होती हैं जिससे कंप्यूटर स्टार्ट होता है। इसीलिए लाइट जाने के बाद भी वो सिस्टम डिस्टर्ब नहीं होता, वो उसके अंदर डाटा डिस्टर्ब इसीलिए नहीं होता कि लाइट जाती है अचानक बंद हो जाने के बाद भी जब आप दोबारा से कंप्यूटर का बटन ऑन करते हैं तो दोबारा से उसी प्रोसेस में जो है ये स्टार्ट हो जाता है। इसके अंदर जो सॉफ्टवेयर जो इंस्टॉल होता है उसको बायोस कहा जाता है। आसान भाषा में रोम एक सेमीकंडक्टर फैब्रिकेटेड मेमोरी होती है जिसके अंदर डेटा अस्थायी रूप से स्टोर होता है, जिसमें एक बार डेटा स्टोर होने के बाद उसे भविष्य में मॉडिफाई करने की अनुमति नहीं दी जाती है। यह सॉलिड स्टेट रोम का सबसे पुराना प्रकार है और इसे मास्क रोम के नाम से भी जाना जाता है। आज के अत्याधुनिक प्रकार के जो रैम होते हैं उसके अंदर पी रोम होता है, यानी कि प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी होता है। उसके बाद जो है ई पी रोम होता है जिसके अंदर erasable programmable read only memory होता है, और उसके बाद फ्लैश ई पी रोम होता है, यानी electrically erasable programmable read only memory होता है। इसके अंदर जो है डेटा को मॉडिफाई किया जा सकता है, जैसे कि कंप्यूटर के अंदर जैसे आप चालू होता है वो तो कंपनी के माध्यम से जो आ गया है वो आ गया है। अभी कंप्यूटर में ई रोम होता है, उसके अंदर क्या होता है कि बायोस के अंदर जा करके कुछ सेटिंग को आप छेड़ सकते हैं, लेकिन वो आपके हाथ में नहीं कि आप उसको फॉर्मेट कर दें या उसका लिखा हुआ बिल्कुल मिटा दें, ऐसा नहीं है। कुछ सेटिंग्स को करने की परमिशंस दी जाती है और ये कंपनी के द्वारा ही की जाती है, जो आप उसके अंदर थोड़ा मोड़ा मॉडिफाई कर पाते हैं। लेकिन अभी भी उन्हें रीड ओनली मेमोरी के नाम से ही जाना जाता है, क्योंकि रीप्रोग्रामिंग प्रक्रिया आमतौर पर हर कोई नहीं कर सकता। इसका कुछ प्रोसेस होता है जो कि कंपनी या फिर कंपनी के इंजीनियर ही करते हैं, या जो लोग उसके बारे में जानकार हैं वही लोग कर सकते हैं। यूजर्स उसका प्रयोग नहीं करते हैं, ना तो उनको उसकी जरूरत होती है। रोम मेमोरी का मुख्य रूप से फर्मवेयर वितरित करने के लिए प्रयोग किया जाता है, अर्थात सॉफ्टवेयर विशिष्ट हार्डवेयर से निकटता से जुड़ा हुआ होता है और बार-बार अपडेट की इसको जरूरत नहीं पड़ती है। जनरली जब आप जनरेशन चेंज में जाएंगे, सॉकेट वही है, जनरेशन चेंज में जाएंगे तो इसको नए वाले प्रोसेसर के हिसाब से अपग्रेड करने की जरूरत पड़ती है, अपडेट करने की जरूरत पड़ती है। वो भी जो है एक इंजीनियर ही कर पाता है, ये आम यूजर्स नहीं करते हैं। तो ये रोम होता है जो हर कंप्यूटर में होता है, उसी के हिसाब से ही कंप्यूटर स्टार्ट होगा। अगर उसमें प्रॉब्लम आ जाएगी या उसका सॉफ्टवेयर उड़ जाएगा किसी भी कारणवश, तो वो जो है आपका कंप्यूटर स्टार्ट नहीं होगा, चाहे कुछ भी कर लीजिए। तो इस तरीके से जो है दोस्तों रोम का काम होता है, रोम मेमोरी होती है। तो दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेशन आपको कैसा लगा प्लीज आप कमेंट में जरूर बताएं। इसी प्रकार की बहुत सारी वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, चैनल के साथ बने रहें, क्योंकि मैं इस टाइप की वीडियोस हमेशा लेकर के आता रहता हूं। मैं मिलता हूं नेक्स्ट किसी और अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ में। पूरी वीडियो देखने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत दिल से धन्यवाद करता हूं। आपका दिन शुभ हो।